ITI Bharat skills YouTube channel में दोस्तों आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों सबसे पहले जितने भी छात्रों का रिज़ल्ट आया, बहुत ही अच्छा रिजल्ट, उनको सबसे बेस्ट ऑफ लक। और जो छात्र वन ईयर वाले हैं, जिनका वन ईयर का ट्रेड है, उनके लिए, और जो टू ईयर वाले हैं जिनका कंप्लीट हो चुका है, इनका रिजल्ट आ चुका है, तो उनके लिए बहुत ही बेस्ट अपॉर्चुनिटी आ चुकी है रेलवे में अप्रेंटिस करने की। तो इसमें देखिए पूरा हम विधिवत तरीके से समझने वाले हैं, क्वालिफिकेशन क्या होगा, एज क्या होगी और इसका सिलेक्शन प्रोसेस कैसा होता है, और इसमें मेडिकल फिटनेस, फीस वगैरह सारी जो नए छात्र उनको कुछ भी नहीं मालूम होता, ठीक है। इसलिए पूरा विधिवत तरीके से अच्छे से समझने वाले हैं। तो ये दोस्तों निकाली गई नॉर्दर्न सेंट्रल रेलवे की तरफ से यहाँ पर निकाली गई है और इसकी जो ओपनिंग डेट है आज की डेट से, यानी सोलह नौ से स्टार्ट हो चुका है और इसकी लास्ट डेट है पंद्रह दस दो हज़ार चौबीस, ठीक है। इससे पहले आप फॉर्म को डाल दीजिए, ठीक है। इसकी जो वेबसाइट का लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। ये वेबसाइट है जहाँ पर आपको आवेदन करना है और यहाँ पर आपके पास वैलिड क्या होना चाहिए, एक ईमेल आईडी और आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए, ठीक है। इन चीज़ों का बेशक आप थोड़ा सा ध्यान रखें और इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ पर आप आवेदन करना। और इसकी जो टोटल यहाँ पर पोस्टें जो निकाली गई हैं सोलह सौ सेवन नाइन, ठीक है, लगभग सोलह सौ अस्सी पोस्टें यहाँ पर निकाली गई हैं, ठीक है। एज की अगर दोस्तों बात करिए, यहाँ पर एज की बात की गई है पंद्रह साल से चौबीस साल के अंदर स्टूडेंट है, ओबीसी का हो चाहे जनरल का हो चाहे ईडब्ल्यूएस का हो, चाहे कोई भी स्टूडेंट हो तो इसको आवेदन कर सकता है। बाकी जो अन्य छात्र जैसे कि रहता है एसटी एससी वाले हैं और ओबीसी वाले, इनको अलग-अलग छूट मिलती है। जैसे ओबीसी वालों को तीन साल की और एसटी एससी वालों को यहाँ पर कितने साल की, पाँच साल की यहाँ पर छूट मिलती है। तो ये छूट आपको मिलती है तो आप यहाँ दे सकते हैं, ठीक है। नए छात्रों के लिए मैं आपको अच्छे से समझा दूँगा, आप बिल्कुल अच्छे से क्या फ़ायदा होगा अप्रेंटिस करने से, इसके बारे में भी हम आपको डिस्कस करके यहाँ पर बता देंगे। देखिए यहाँ पर एज लिमिट का दिया गया है कि इतने से इतने के बीच होना चाहिए, यू आर का यहाँ से इतने के बीच आपका जन्म होना चाहिए, एस टी एस सी वालों के लिए दिया गया है। तो इसके अंदर हैं आप, तो इस आवेदन को ज़रूर भरें। और इसमें दोस्तों क्वालिफिकेशन की अगर बात की जाए तो क्वालिफिकेशन जो आपका यहाँ पर मांगा गया है दोस्तों, टेंथ प्लस आईटीआई पास होना चाहिए, ठीक है। टेंथ प्लस आईटीआई आप पास होना चाहिए, लेकिन मिनिमम फिफ्टी परसेंट टेन दसवीं में दिया गया, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा होगा तभी जाके आपका रेलवे में अप्रेंटिस में सिलेक्शन हो पाएगा, ठीक है। ये मान के चलिए अगर दसवीं में आपके सतहत्तर यानी पचहत्तर प्लस हैं और आईटीआई में अच्छे से मार्क हैं तो ही जाके थोड़ी उम्मीद कर सकते हैं, चाहे आप आईटीआई एनसीवीटी से हो चाहे एससीवीटी से हो, लेकिन आपके पास ये दोनों होना चाहिए। देखिए यहाँ पर ट्रेड कौन कौन से, यहाँ कितने ट्रेडों को यहाँ पर मौका दिया गया। देखिए यहाँ पर बाईस ट्रेडों को यहाँ पर मौका दिया गया। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए फीटर वाले हैं, वेल्डर वाले हैं, गैस इलेक्ट्रिक वाले हैं, आर्मेचर वाइंडर वाले हैं, मशीनिस्ट वाले हैं। यहाँ पर सभी स्टूडेंट अपना देख लेना अगर आप इसके अंतर्गत आते हैं। कारपेंटर है, इलेक्ट्रिशियन है, पेंटर जनरल है, मैकेनिक है जो डीजल वाले हैं, बाकी वायरमैन है, ब्लैक स्मिथ है, और यहाँ पर सारे ट्रेड्स में बाईस ट्रेड दिए गए हैं। अगर आप हैं स्टेनोग्राफर, हिंदी इंग्लिश दिया गया है, कोपा वाले हैं, टर्नर वाले हैं, तो अगर आपने इसमें से किसी से भी आईटीआई कर रखा है तो इसका ज़रूर आवेदन करना। तो यहाँ पर ट्रेड का मैंने आपको बता दिया कौन कौन से ट्रेड वाले आवेदन कर सकते हैं, एज मैंने आपको बता दिया। चलिए आगे देख लेते हैं, पूरा हम अच्छे से बता देंगे। देखिए फ़ीस का अगर बात की जाए तो फ़ीस कितना लगता है, तो यहाँ पर दोस्तों सौ रुपये फ़ीस लगती है। और जो S T S C P W वाले जो वुमेंस हैं वगैरह, तो इनको कोई फ़ीस नहीं देने पड़ती है। बाकी सभी स्टूडेंट को यहाँ पर ओ बी सी हो, चाहे जनरल वाले हों, चाहे ई डब्ल्यू एस वाले हों, तो इन सबको फ़ीस यहाँ पर आवेदन की देने पड़ती है। इसकी वेबसाइट के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप वहाँ जाकर इसको आवेदन कर सकते हैं। मेडिकल फिटनेस, फिजिकल स्टैंडर्ड, तो यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस समय आपको ये ले जाना होता है, ठीक है। इसके बारे में हम थोड़ा बता देंगे। और अगर दोस्तों आपका कलर ब्लाइंडनेस है तो आप इस फॉर्म को ना भरें। कलर ब्लाइंडनेस मतलब आपको जो आंखें हैं किसी भी रंग की पहचान नहीं कर पाते हैं तो आपको रिजेक्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। मोड ऑफ सिलेक्शन की अगर बात की जाए तो मोड ऑफ सिलेक्शन जो आपका होगा, मिनिमम जो बोथ मैट्रिकुलेशन मिनिमम पचास परसेंट और आईटीआई का वेटेज दोनों को मिलाकर आपको यहाँ पर डेढ़ गुना डेढ़ गुना स्टूडेंट को आपको शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। फिर इसके बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। ये आपकी सिलेक्शन प्रोसेस रहती है। चलिए आगे देख लेते हैं। ट्रेनिंग पीरियड अगर बात की जाए, यहाँ पर देखो ट्रेनिंग पीरियड कब की रहना है, एक साल की यहाँ पर ट्रेनिंग पीरियड रहती है। स्टाइपेंड जो आपको अलग अलग जोनों के हिसाब से कहीं साढ़े सात हज़ार भी मिलता है, कहीं आठ हज़ार भी मिलता है, कहीं दस हज़ार भी मिलता है, मतलब अलग अलग जोनों में अलग अलग रहता है। तो अप्रोक्सीमेटली ये मान के चलिए दस या ग्यारह के भीतर ही रहता है, ठीक है। तो ये इसका मोड ऑफ एप्लीकेशन मैंने आपको बता दिया कैसे आवेदन करना है। यहाँ पर वेबसाइट का लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, जहाँ पर आप आवेदन कर सकते हैं। आज की डेट से ये स्टार्ट हो चुका है। और डॉक्यूमेंट जो आपको अपलोड करना है, टेंथ का आईटीआई के सर्टिफिकेट हुए, मार्कशीट हुई, इन सभी को ओबीसी कार्ड सर्टिफिकेट हुए, ये सारे डॉक्यूमेंट आपको ऑनलाइन कैफ़े पे जाएंगे तो वहाँ सारी चीज़ें अपलोड करनी होगी, ठीक है। ये आपको मैंने बता दिया। एग्रीमेंट होता है जब आप ट्रेनिंग करने जाते हैं, एग्रीमेंट साइन होता है। तो ये मेन बातें मैंने आपको यहाँ पर डिस्कस कर दी। जो नए छात्र हैं उनको ये बातें बहुत ज़रूरी याद होना चाहिए, ठीक है। यहाँ देखते हैं और किस डिवीज़न में यहाँ पर दिया गया डिवीज़न में देखिए तो यहाँ पर दोस्तों डिवीज़न दिए गए हैं, एक तो हमारा प्रयागराज डिवीज़न है और दूसरा झांसी डिवीज़न है, यहाँ पर देख सकते हैं, और वर्कशॉप में है और आगरा डिवीज़न में। तो इन सभी डिवीज़नों में यहाँ पर निकाली गई वैकेंसी है, तो आप देख लीजिएगा। आपका ट्रेड अगर इसमें है तो आप ज़रूर इससे आवेदन करिएगा। और जो मेडिकल सर्टिफिकेट है, कास्ट सर्टिफिकेट है, इस प्रोफार्मा में बनवाना पड़ता है, जो कि आपका कास्ट सर्टिफिकेट नेशनल वाला चलता है, ठीक है, ना कि स्टेट वाला। तो नेशनल वाला का जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है तो अपना कास्ट सर्टिफिकेट नेशनल वाला बनवा के ले जाएं। और मेडिकल सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर अगर प्रोफार्मा दिया गया तो यहीं से आपको बनवा, सरकारी अस्पताल से बनवा के ले जाना पड़ता है, ठीक है। तो ये दिया गया है मेडिकल सर्टिफिकेट, इस तरह का आपको बनवाना पड़ता है इसमें तो सर्टिफिकेट, ठीक है। तो ये जानकारी आपको मैंने प्राप्त कर दी है। और वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगर कोई भी क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करें। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।